जैहिन दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि हम कैसे बड़े साइज की फोटो को जैसे की 3MB, 4MB, 5MB की साइज की फोटो को हम कैसे 100KB या उससे कम की साइज में कम्प्रेस कर सकते हैं आमतोर पर जब हम कोई भी आउनलेन फोटो भरते हैं और उसमें फोटो भी हमको लगाना होता है और यदि हमारे फोटो की साइज ज्यादा होती है तो फोटो जो है फिलप नहीं हो पाता है क्योंकि हमें चोब्छी फोटो है उसको में हमको अपलोड करना होता है तो चलिए हम विडियो स्टार्ट करते हैं तो इसके लिए सबसे पहले आपको प्लेस टोर में जाना है प्लेस्टोर में जाने के बाद आपको यहां पर एक एप है जिसका नाम है क्युь क्यू रिद्यूस लाइट इस एप को आपको इंस्टॉल करना है तो चली हम इसको इंस्टॉल कर लेते हैं यह एप काफी अच्छा है देखी इसमें लिखा है कि वन मिलियन लोगों ने यानि कि लगबग दस लाक लोगों ने इसको डाउनलोड किया है इसकी रेटिंग भी 2.5 की रेटिंग है तो चली यह एप जो है डाउनलोड हो गया है अब यह स्कैन हो रहा है और हम इसे ओपन कर लेते हैं इसमें जहां अलाव दियर रहेगा आपको अलाव करना है अब यह हमारे सामने खुल चुका है पुरी तरीके से अब हमें जो बड़े MB की जो फोटो है यदि हम उसको 100 के भी या उससे कम की भी साइज में यदि हम करना चाहते हैं तो चली हम चूस कर लेते हैं इसमें फोटो को गैलरी में हम चले जाएंगे और गैलरी में जाने एक बार जैसे मैंने एक फोटो चूस कर ली है आप देख सकते हैं कि यह फोटो की जो फाइल साइज है यह देखिए आप 4623 केवी यानि लगबग यह 4 MB के उपर की फाइल है और यदि मैं इसको चाहता हूं कि इसको मैं 90 केवी में कनवर्ट कर लूँ तो बस कुछ नहीं करना है आपको नीचे में आपको 90 लिख देना है और स्टार्ट का बटन दबा देना है और हमारी साइज जो है फोटो की अब वो कंप्रेस हो रही है थोड़ा यह समय लगाता है लेकिन यह बहुत अच्छा है फैये और आप देखेंगे यह आपकी जो साइज है यह यह में नए फोल्डर में बन जाती है यह आपको वापस जो है कि घैलल्ट्री में जाना है और यहाने जाने के बाद यहां पर एक नया फोल्डर बन जाएगा यह देखिए Q-Reduce Light नाम के एप से एक फोल्डर बन गया है और आप इसमें देखेंगे और यदि आप इसको खोलते हैं डिटेल्स में तो आप देखेंगी कि जो साइज है इसकी देखिए 91.05 के भी इसकी साइज हो गई है तो इस तरीके से आप अपने सभी फोटोस की जो MB है उसको कंप्रेस करके आप 100 के भी या उससे कम में भी फोटोस को अपने गयल्टी में सेव करके टक सकते हैं तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा धन्यवाद जय हीमिद